Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है भारत is India पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और एक धमाकेदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे एक्स मुस्लिम साहिल और भारत की बेटी Nazia इलाही खान जी का दमदार इंटरव्यू। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग और मजेदार होगी, इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए ऐसी लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय Bharat.
हर हर महादेव। नाज़िया जी, ये आपका लुक देख के हमारे मोमिन हजरात तो एकदम अंदर से एकदम तड़प जाते होंगे कि यार ये क्या चल रहा है।
<laughs> किस अंदाज में बोल रहे हैं आप साहिल जी, ये समझ में नहीं आ रहा है मुझे।
<laughs> नहीं, वो तम, हमारे वो जुल्फिकार फार्मेसी वालों वाले का एक डायलॉग है, मछली की तरह तड़पेगी।
जरा विस्तार से बताएं।
तो यहाँ पे जो मोमिन हजरात है वो मछली की तरह तड़पते होंगे कि क्या है यार, ये जो खातून है, ये जो नारी है, ये तो रुकने का नाम ही नहीं लेती है, ये तो बिंदास बोलती है, जीना हराम करके रखा है हमारा। इस सेंस में मैं बोल रहा हूँ।
ऐसा है साहिल जी कि अल्लाह ने मुंह दिया है बोलने के लिए, और कई बार आ, हम अपने माँ बाप से सुने हैं, क्योंकि मैं भी मुस्लिम कम्युनिटी से आती हूँ और आप थे मुस्लिम कम्युनिटी में, और जो दीन की किताबें मैंने पढ़ी हैं वही आपने भी पढ़ी हैं, तो झूठ बोलना गलत है, गुनाह है, और वो गुनाह मैं करना नहीं चाहती हूँ। जी मुझे परफ्यूम मिल गया है, शनाल मुझे दिया है साहिल ने, और बिल्कुल मिल गया है। तो
यार ये जब भी आपको मैं इनवाइट करता हूँ ना, तो लोग सबसे पहला सवाल इधर यही करते, परफ्यूम मिला या नहीं मिला। <laughs>
तो इसलिए साहिल जी मैं झूठ नहीं बोलना चाहती हूँ, और जो सच है मैं उसी को सामने रख रही हूँ। अब अगर किसी मेरे सच से किसी के पेट में दर्द होता है तो होने दिया जाए, मुझे कुछ फर्क नहीं पड़ता है। हाँ, मेरे लुक्स की वजह से, जो आप निगल गए, आप नहीं बोल पाए, मेरे लुक्स की वजह से ही शायद मुसलमान मुझे सबसे ज्यादा बलात्कार की धमकी देते हैं।
वाह, आए दिन आपको धमकियां आते रहती है इस तरीके की।
कल भी कल भी I think पच्चीस तीस लोग मेरे ऑफिस में एंटर करने की कोशिश कर दिए थे, और धमकी सुबह से मेरे लैंडलाइन पर आ रही थी कि टांग चीर देंगे, बलात्कार कर देंगे।
ओ
तो ऐसी धमकियां ही मुझे मुसलमानों से आती हैं, बलात्कार की ही, मर्डर की धमकी नहीं आती है, गैंग रेप की, रेप की धमकी ही ज्यादा आती है। और एक बार तो मैंने आपको सुनवाया भी था गप्पू मौलाना का, तो जो इसी हिसाब से धमकियां आती हैं।
जी, बिल्कुल, यानी नीचता की हद जो है ये लोग पार कर देना चाहते हैं, ये डरा कर आपकी आवाज को बंद करना चाहते हैं।
देखिए साहिल, मैंने एक चीज ऑब्जर्व किया है, because मैं एक जगह तो बैठे नहीं रहती हूँ, मैं गांव, ग्राम, खेड़ा, स्टेट, राज्य, हर जगह में जाती हूँ और बहुत लोगों से मेरी मुलाकात होती है। मैं दिन भर में तकरीबन दो तीन हजार लोगों से मिल लेती हूँ। तो मैंने एक चीज ऑब्जर्व किया है कि मुसलमान जो लफंदर लौंडे होते हैं उनके पैंट का जिप खुला ही रहता है और पजामे का नाड़ा खुला ही रहता है। ये मैंने ऑब्जर्व किया है। बस इतना ही रहता है कि अगर कोई कन्विंस होकर आ गई तो ठीक है, और अगर कन्विंस नहीं हुई तो मौका मिलते ही झपक लेंगे और बलात्कार कर देंगे। और हालिया में जो संदेश खाली में हमने देखा है, शेख शाहजहां का जो पूरा एपिसोड हम लोगों पूरी दुनिया ने देखा है, और जहां तक मेरी मे, मेरी पहुंच थी मैंने वहां तक लोगों को ये खबर पहुंचाने की कोशिश की है। इससे ये साफ पुष्टिकरण होता है कि मुसलमान जिहाद को जिहाद में रेप को भी लेते हैं। So rape is also a part of jihad.
आ, बहुत से लोगों ने जब ये मामला उठा था तो बहुत से लोगों ने मुझे कहा था कि आप संदेश खाली पे बात करिए, आप संदेश खाली पे बात करिए, और मैंने उनसे कहा भी था कि मैं एक बार जो है जो एक्सपर्ट है इस मामले में उनको मैं ज़रूर बुलाऊंगा, और आ, मैंने आपका ही नाम लिया था कि नाजिया जी को ही मैं इनवाइट करूंगा, लेकिन फिर वो आ, मौका मिला नहीं, आपसे वो बात हो नहीं पाई। लेकिन चूंकि अब आप आ चुकी है और वुमेन्स डे स्पेशल भी है, लेडी स्पेशल है, हम सब जानना चाहते हैं कि क्या क्या है ये मामला और क्या कुछ इसमें अभी सरकार की तरफ से क्या कुछ एक्शन हुआ उन लोगों पे जिन्होंने ये काम किया था, क्या है ये मामला, थोड़ा बताइएगा सबको।
साहिल, जिस तरह से नाइनटीन एटी नाइन से नाइनटीन नाइंटी वन तक में कश्मीर में कश्मीरी पंडित की बेटियों का चीरहरण किया गया था, उनके उनके साथ बलात्कार, नरसंहार, सारी चीजें की गई थी। क्यों किया गया था? हिंदुओं को डराने के लिए और हिंदुओं को वहां से निकालने के लिए, कश्मीर से हिंदुओं को उजाड़ने के लिए यासीन मलिक, लश्कर तैयबा, बेनजीर भुट्टो के कहने पर ये सारी चीजें कर रहे थे। और यासीन मलिक डिनर किसके साथ करता था? भारत के पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी के साथ किया करता था। उसी तरीके से सेम सिनेरियो हिंदुओं को डरा करके यहाँ से भगाने के लिए संदेश खाली का एपिसोड हुआ और संदेश खाली की तमाम माँ बहनों के साथ, दस हजार से ऊपर माँ बहनों के साथ बलात्कार हुआ है और चुन चुन करके हुआ है। यहाँ तक कि कलकत्ता हाई कोर्ट ने कह दिया है कि मेजॉरिटी ऑफ विक्टिम जो है वो एस सी एस टी है।
और मतलब ऐसा ऐसी देखा गया है कि माथे पे सिंदूर होना चाहिए, पैर में आलता होना चाहिए, शाखा पौला होना चाहिए, तो उसको धर दबोचेंगे। अब सोचो कि तृणमूल कांग्रेस का शेख शाहजहां, एक हमने वो शाहजहां देखा था जो अश्लीलता का नंगा नाच करता था, और एक शाहजहां हमने बंगाल में देखा जिसका शाहजहां मार्केट है। एक का ताजमहल था और एक का मार्केट है। पर जब मुगल शाहजहां को उसके बेटे औरंगजेब ने ही नहीं, नहीं छोड़ा, तो हमारी ई डी और सी बी आई और the honourable high court कैसे छोड़ देता। तो इस अश्लीलता को बंद किया गया है। सी I D ने उनको अरेस्ट अपने कस्टडी में लिया था, पर हाई कोर्ट के बहुत फटकार लगाने पर और स्टेट गवर्नमेंट को बहुत कड़क ऑर्डर देने पर सी बी आई के हैंडओवर किया गया है। अब बेचारा रो रहा है, गा रहा है, कह रहा है हम ऐसा खाना नहीं खाते हैं, हम तो गर्म खाना खाते हैं, हम तो गद्दे पर सोते हैं और दस बारह औरतों को लेकर के सोते हैं। तो ये सारी सुविधाएं जो है वो सी बी आई को मिलेगी नहीं। लेकिन हाँ, मैं ये जरूर कहना चाहूंगी, जो जो बहुत समझने की बात है कि देखो, कोई एक शेख शेख शाहजहां इतना बड़ा काम अकेले दम पे नहीं कर सकता है, और एक मामूली सा व्यक्ति जो ना एम एल ए है, ना एम पी है, ना मिनिस्टर है, ना किसी पद पर है, सिर्फ एक नेता है, तृणमूल कांग्रेस पार्टी का एक बड़ा दबंग, जैसे केस्टो हुआ करता था वैसे ही ये नेता है। अब इस स्ट्रैटेजी के पीछे कौन कौन है, तो पहला मुख आता है वहां की सांसद नुसरत रूही जहान जैन का। अब नुसरत रूही जहान जैन एक ऐसी महिला है जिन जिनका फ्रेंड नासिर खान वो भी बलात्कारी, जिनका मंगेतर वो भी बलात्कारी कादिर खान, उसके बाद इलेक्शन एजेंट शेख शाहजहां वो भी बलात्कारी, आगे पीछे जो हल्दर मल्दर टल्दर जो घूम रहे थे वो भी बलात्कारी। और जब आ, हमारी माँ बहनें संदेश खाली की रो रही थी, गिड़गिड़ा रही थी और अपने अपने इंसाफ के लिए झोली फैला करके भीख मांग रही थी, तब सांसद Nusrat Ruhi Jahan Jain love day, teddy day, hug day, चड्डी डे, मड्डी डे बना मनाने में इतनी व्यस्त थी, इतनी व्यस्त थी कि जिसकी कोई कल्पना नहीं की जा सकती। और फिलहाल अभी भी वो अपने समर शूट में नंगा नुच्चा कपड़ा पहन करके वो फोटो खिंचवाने में बहुत व्यस्त है। एक मीडिया वाले को वो नजर आ गई थी, तो उन्होंने उस मीडिया वाले ने उनसे पूछा कि आप संदेश खाली नहीं गई, तो वो कह रही है एक सौ चौहत्तर धारा लगा हुआ है, जो एक सौ चौवालीस धारे को उन्होंने एक सौ चौहत्तर धारा लगा है। अब आप सोचिए कि Bharat के युवाओं के सर पर कैसे कैसे अनपढ़, जाहिल, गवार, अश्लील, बेहुदा, बदतमीज member of parliament, law maker हमारे सर पर थोपे जाते हैं, जिसको ये नहीं पता है कि एक सौ चौवालीस धारा किसको कहते हैं और एक सौ चौहत्तर धारा किसको कहते हैं।
जी।
हाथ में संविधान का शपथ लेने वाला मेंबर ऑफ पार्लियामेंट अगर उसको एक सौ चौवालीस धारा नहीं पता तो वो संविधान की के अंडर बैरिकेड काम किया, किया कर सकता है, कैसे कर सकता है?
बहुत बुरे हालात हैं पश्चिम बंगाल के। मैं इतना जरूर कहना चाहूंगी आपके चैनल के माध्यम से, क्योंकि एक्स मुस्लिम में सबसे बड़ा चैनल आपका है, कि जितने भी Bharat में लोग हैं और जो वाकई में नारियों की इज्जत करते हैं, जो वाकई में महिलाओं की इज्जत करते हैं, जो वाकई में महिलाओं और बेटियों के भीतर देवी देखते हैं, उन सबको अपनी आवाज ऊंची करनी चाहिए। और उन सबको निर्भया की तरह मैं नहीं कहूंगी कि कैंडल लेकर के निकलिए, पर अपने अपने मोबाइल पर एक वीडियो जरूर बनाइए और संदेश खाली की महिलाओं को की हिम्मत अफजाई कीजिए। और संदेश खाली की महिलाएं जो बिल्कुल बर्दाश्त जब नहीं हो पाया, क्योंकि जिस बिस्तर पर माँ गई थी उसी बिस्तर पर फिर बेटी को भी लेकर गया था ये शेख शाहजहां। तो ऐसे सिचुएशन में Bharat के तमाम लोगों के के सपोर्ट और समर्थन की जरूरत है संदेश खाली की माँ बहनों को।
बहुत जबरदस्त। अच्छा, जहां तक मेरी नॉलेज है, ये जो एक सौ चौवालीस धारा है, ये तो इसमें एक्सेप्शन जो है, जैसे एमपी एमपी है, इनको तो एक्सेप्शन होता है ना, ये वहां तो जाके विजिट कर सकते हैं या नहीं कर सकते जो इस तरीके से बाहर?
बिल्कुल बिल्कुल कर सकते हैं, वो सांसद है वहां की, और सांसद को अपने वोटर से मिलने के लिए कौन मना कर सकता है?
हाँ,
कोई मना नहीं कर सकता है। अगर मैं बशीरहाट की सांसद होती साहिल, अगर मैं बशीरहाट की सांसद होती तो शायद मैं वहीं किसी झोपड़ी में उनके साथ ही ये पूरे पूरा वक्त रहती, पूरा वक्त रहती, क्योंकि सबसे ज्यादा अभी जरूरत थी संदेश खाली की माँ बहनों को अपने अपने महिला सांसद की।
तो ये तो एक बहानेबाजी हो गई। हाँ।
देखिए बेसिकली क्या है ना कि नुसरत रूही जहान जैन ने बहुत सारी शादियां की हैं, बहुत सारे बॉयफ्रेंड्स रखे हैं, it's all right, ये उनका अपना पर्सनल मैटर है, लेकिन सिर्फ आधी चड्डी में टिकटॉक बना करके लुंगी वालों का लुंगी गर्म करने से वोट मिल रहा था उनको, तो उनको लगा कि अरे महिलाओं के बारे में क्यों ही बात करना, उन्नति और और डेवलपमेंट के बारे में क्यों ही बात करना, महिलाओं की सेफ्टी सिक्योरिटी क्या होती है, महिलाओं का मान सम्मान क्या होता है, इज्जत मर्यादा क्या होती है, ये नुसरत रूही जहान जैन को कैसे पता, क्योंकि वो तो कैमरा के सामने चड्डियां पहन करके और इनर गारमेंट्स में वो मस्त नाच वाच करके लुंगी वालों का लुंगी गर्म कर देती हैं। तो this is a kind of strategy कि बस किसी तरीके से नासिर खान, खादर खान, शेख शाहजहां, हल्दर वल्दर सब मिल करके इन लोगों ने Bharat के हिंदुओं को डराने के लिए उनकी माँ बहनों का जेनोसाइड किया है, उनकी माँ बहनों का नरसंहार किया है, उनकी माँ बहनों का की इज्जत को तार तार किया है, उनकी माँ बहनों के वस्त्र उतारे हैं और सांसद के रूप में नुसरत रूही जहान जैन रक्षक होकर के भक्षक का पूरा रोल उन्होंने अदा किया है।
तो आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Nazia Elahi Khan जी का दमदार और बेबाक अंदाज आपको काफी पसंद आया होगा, जिसमें Nazia Khan जी ने ना सिर्फ शांति दूतों बल्कि जो मजहब के ठेकेदार है इनको भी उधेड़ के रख दिया, इनके तो पूरी तरह से लुंगी खोल के रख दी। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। और इस वीडियो के बारे में जो भी आपके विचार है आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी दमदार और मजेदार वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.